लेबनेन की तरफ से हेजबुल्वा द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कब्रें यहां पर देखिए तबाह हो गई है । एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़से तबाही का जो मंजर हो आप देख सकतें यहां पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से घारी में खेमे बदल रहे है इसराइल के खिलाफ मुस्ट पाफुल ग्रुप बन रहा है इस ग्रूप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अर्दुवान इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साथ लिया है क्या खाड़ी के सभी पावरफुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है साओधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजए ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूर डालकर खुद को खलीवा साबित करने में लगा है इसराइल मे जाली मिग जूरूली मिए रिछिम मिज्मिट घूर वर्ग ऊजिरिदी उरूलीटिब हाओर एर राही स्वार ये जिएरल के जाटेट जाएले आरेकि जका घालेकिए पार्लीक्या सूर कि एुए्ड मिशेट में पश्ते कर दे बीनिता है मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे छोटे छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर ये देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट की रहा था और उसकी वज़ज़ से दिवारें काली पड़ गई हैं हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इस बुल्ला ने ने के मेजर गनिजाते लिबनान में हिजबुल्ला के किलाव जमीनी हमले में मारे गए हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले हैं जिसमे ने इसराइल कबरिस्तानों को भी बारूट से पाड़ दिया ने इसराइल को देखने आ रहे हैं ने कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसर अल्ला की मौत का बदला लेगी लेकिन अमेरिका के रहते यह मुम्किन नजर नहीं आ रहा है सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास करना हिजबुल्ला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं